सो, नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी लोगों को बताने वाला हूं instagram story में किसी भी बंदे को हाइड और अनहाइड कैसे किया जाता है। जैसा कि दोस्तों आप एग्जांपल के लिए समझिए, जैसे आपने कोई दोस्तों Instagram पर स्टोरी लगाई है और आप चाहते हो कि दो तीन बंदे ऐसे हैं जिनको ये स्टोरी ना दिखे, तो ये भी आप कर सकते हो। अगर दोस्तों ये आपने करके रखा है, आपको दोबारा से उनको अनहाइड करना है, यानी दोबारा से वो स्टोरी हमारी देख पाएँ, तो ये आप कैसे करोगे, यही आज की इस वीडियो में मैं आप सभी लोगों को बताने वाला हूँ। ए टू जेड जानकारी आप लोगों को इस वीडियो से मिल जाएगी। बस आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखना, तभी दोस्तों आपको अच्छे तरह से समझ में आ जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए साइड में पड़े हुए मोबाइल की स्क्रीन पर सब कुछ लाइव प्रूफ आप लोगों के सामने दिखाया जाएगा। तो फ्रेंड्स अब आप लोगों को यहाँ पर करना क्या है, Instagram ओपन कर लेना है। Instagram ओपन होने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप जो है स्टोरी पहले आप लगा लीजिए। अगर आपने लगा के रखी है तो काफ़ी अच्छी बात है। तो मैंने ऑलरेडी पहले से ही स्टोरी लगा के रखा है। तो दोस्तों मैं स्टोरी पे यहाँ से क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए ये स्टोरी मैंने लगाई है। अब मैं चाहता हूँ ऊपर की तरफ स्लाइड किया, अब यहाँ पर बहुत सारे दोस्तों ने हमारी स्टोरी ये देखी है। तो एग्जाम्पल के लिए जैसे आप समझिए, जैसे इस बंदे को हमें हाइड करना है, यानी ये बंदा हमारी स्टोरी ना देख पाए, तो इसके सामने थ्री डॉट हैं, थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए हाइड योर स्टोरी का दोस्तों ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों इस ऑप्शन पे आप लोगों को क्लिक करना है और दोस्तों यहाँ से हाइड आप लोगों को क्लिक कर देना है। अब दोस्तों एक्स वाई जेड कोई भी स्टोरी अगर आप Instagram पर लगाओगे तो इस बंदे को हमारी स्टोरी नहीं दिखाई देगी। तो इसी प्रकार से आप भी कर सकते हो। अगर दोस्तों आपने पहले से ही स्टोरी में किसी को हाइड किया है, आप चाहते हो कि उसको अनहाइड कैसे किया जाएगा, तो ये भी मैं आप लोगों को बता दूँ। यहाँ पर दोस्तों आपको जो है Instagram फिर से ओपन कर लेना है। Instagram ओपन होने के बाद यहाँ पर देखिए नीचे की तरफ राइट साइड में प्रोफाइल का लोगो बना हुआ दिख जाएगा, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ऊपर की तरफ थ्री लाइंस आएंगी, इस पर आप लोगों को क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद पहले नंबर पे सेटिंग का दोस्तों ऑप्शन दिखाई देगा, सेटिंग के ऑप्शन पे आप लोगों को क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए तीसरे नंबर पे प्राइवेसी का दोस्तों ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों इस प्राइवेसी के ऑप्शन पे आप लोगों को क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए स्टोरी का दोस्तों ऑप्शन दिखाई दे रहा है। तो फ्रेंड्स स्टोरी के ऑप्शन पे आप लोगों को क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए हाइड स्टोरी फ्रॉम लिखा हुआ है और यहाँ पर देखिए वन लिखा है, इस पर आप लोगों को क्लिक करना है। दोस्तों जितने भी व्यक्ति को आपने स्टोरी में हाइड किया होगा यहाँ पर सब पे टिक लगा होगा।
तो दोस्तों अभी अभी मैंने आप सभी लोगों के सामने एक बंदे को स्टोरी में हाइड किया था। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए टिक लगा है, तो इस टिक को आप लोगों को यहाँ से हटा देना है। बस दोस्तों ये जो है बंदा अब दोबारा से भी स्टोरी आपकी देख पाएगा। अगर आप यहाँ से किसी को स्टोरी में हाइड करना चाहते हो तो यहाँ पर आप टिक इस प्रकार से लगा देते हो, लगा दोगे तो दोस्तों जिस पे आप टिक लगा दोगे वो स्टोरी आपकी नहीं देख पाएगा, और यहाँ से अगर टिक हटा दोगे तो दोस्तों वो स्टोरी आपकी देख पाएगा। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप लोगों को बेहद समझ में आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक से सब्सक्राइब जरूर करें और मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।